कैसे हैं आप सब। आज मैं आप सबके लिए दूसरा वीडियो Excel का लेके आ चुका हूं पार्ट टू, जिसमें मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि अगर मान लीजिए वन से लेके ट्वेंटी तक आपको किसी कोई टेबल लिखने के लिए बोले तो कैसे आप लिखेंगे। देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं वन लिखता हूँ और इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा ड्रैग कर ले रहा हूँ। इस तरीके से हम ड्रैग करेंगे और इसको यहाँ से फिल सीरीज करेंगे, जिससे क्या होगा, फिल सीरीज होगा। उससे पहले मैं सारे कॉलम को थोड़ा सा यहाँ से बॉर्डर कर ले रहा हूँ, कंट्रोल ए से करके फुल बॉर्डर कर दे रहे हैं ताकि लाइन भी आपको प्रॉपर दिखे तो अच्छा लगता है। देखिए यहाँ से हमने बॉर्डर लगा दिया है, पूरा फुल बॉर्डर लगा दिया है। यहाँ पे भी आप इसी तरीके से वन लिखेंगे और उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से इसको ड्रैग कर लेंगे। जितना आपको टेबल चाहिए यहाँ पे इसको फिल सीरीज लगाएंगे तो ये नंबर लिख जाएगा, जैसे नाइन हो गया। और इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं हम सेक्शन को। ऑटो एडजस्ट भी लगा सकते हैं शॉर्टकट की मदद से, ऑल्ट एच ओ आई की मदद से, लेकिन अभी फिलहाल जितने का भी आपको टेबल लिखना हो ना बहुत ही कम समय में आप लिख सकते हैं। मान लीजिए फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे फिफ्टीन तक या ट्वेंटी तक लिख के दिखाने वाला हूँ आपको। इस तरीके से हमने यहाँ पे जो है, और यहाँ से एक बार इसको हम और ड्रैग कर ले रहे हैं फिफ्टीन तक। मान लीजिए हम फिफ्टीन तक टेबल लिखना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको लगाना है इक्वल। इक्वल लगाने के बाद में आपने यहाँ पे बी वन को मल्टीप्लाई का साइन लगाना है और ये वाले ए टू सेक्शन यानी ये जो कॉलम और रो को आपस में मल्टीप्लाई करना है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखना है, क्या करना होगा, ये जो बी वन वाला कॉलम है इसको यहाँ पे बीच में आप बी वन के बगल में क्लिक करके शिफ्ट के साथ में फोर बटन दबाएंगे तो बीच में डॉलर का साइन आएगा, जिससे कि हम उस चीज को फिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे ए टू से पहले यानी ए से पहले आपको फिर से शिफ्ट के साथ फोर बटन दबाएंगे तो डॉलर का साइन लग जाएगा। इससे क्या होगा, ये फॉर्मूला लगेगा टेबल बनाने का। एंटर करेंगे, अब देखेंगे अभी फिलहाल यहाँ पे वन ही आ रहा है, लेकिन जब हम इसको ड्रैग करते हैं नीचे की तरफ तो देखेंगे यहाँ पे हमारा वन टू थ्री आ गया। तो चूंकि यहाँ पे वन वन टू वन का कोई टेबल नहीं होता तो, तो सीरियल से आ गया। अब हम इसको इस तरीके से आगे की तरफ ड्रैग करेंगे तो देखेंगे टू का टेबल लिख गया है और यहाँ पे पूरे कॉलम में ड्रैग कर लेंगे तो देखिए पंद्रह का टेबल हो गया। यहाँ पे देखिए टू का टेबल पूरा आपके सामने दिख रहा है, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty. इस तरीके से किसी भी टेबल को उठा लीजिए आप, जैसे fourteen twenty eight forty two fifty six seventy. तो इस तरीके से जितना भी आप ड्रैग करें ना उतना टेबल आपका ऑटोमेटिक जो है लिख जाएगा। और ये बहुत ही सबसे आसान तरीका था टेबल का। चलिए कुछ चीज़ें हम और सीखने की कोशिश करते हैं सेकंड डे वीडियो में। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं कुछ भी ऐसे डाल दे रहा हूँ, सिंपल सा प्रो प्रोडक्ट लिख दे रहा हूँ, वैसे कोई ज़रूरी नहीं है प्रोडक्ट रेट क्यों टी वाई लिख दिया। मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है, यहाँ पे माउस लिख दिया और यहाँ पे मान लीजिए उसका रेट डेढ़ सौ है और यहाँ पे वन हंड्रेड फिफ्टी डाल दिया और यहाँ पे सिक्स पीस डाल दिया। तो यहाँ पे क्या होगा, हमें अमाउंट निकालना होगा या फिर वैल्यू निकालते हैं, अमाउंट हम लिख दे रहे हैं अमाउंट। तो आपको क्या करना है, इक्वल लगाना है, सिंपल सा इस पर क्लिक करना है, यानी जो आपका ये कॉलम है और रो नंबर, आप चाहें तो इसे लिख भी सकते हैं कि बी कॉलम में है रो नंबर टू में है, तो बी टू लिखेंगे, मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई साइन लगाइए, क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो सी टू में, तो इस तरीके से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से आपको जितना भी टेबल निकालना हो निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको कोई संख्या दी हुई हो, मान लीजिए क्वांटिटी की केवल मैं फिल कर दे रहा हूँ, और किसी ने कहा कि ये केवल क्वांटिटी को आप टोटल कर दीजिए, तो टोटल करने के लिए देखिए आपको क्या करना होगा, इक्वल लगाना होगा। उससे पहले सबको हम सबको सेलेक्ट कर ले रहे हैं यहाँ पे और यहाँ से टेबल कर दे रहे हैं इसको बॉर्डर। अब देखिए टेबल टोटल करने के लिए इक्वल लगाना है, सम लिखना है आपको। सम लिखने के बाद ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ पे इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करा देंगे, यानी सी टू कॉलम से लेके कॉलम वहाँ पे लगाया जाता है जहाँ पे एक से ज़्यादा चीज जोड़नी हो, और प्लस जो है लास्ट वाले कॉलम को लगाएंगे। एंटर करेंगे, देखेंगे यहाँ पे टोटल आ चुका है। और इस तरीके से अगर आप मान लीजिए इक्वल लगाते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं, फिर प्लस लगाते हैं, फिर इक्वल लगाते हैं, तो ऐसे में क्या होता है आपको बहुत ज़्यादा लंबा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और ऐसे में गलती होने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। तो ये तरीका मैं तो कहूँगा नहीं सही है। आपको सिंपल सा सम लिखना है और इक्वल, उसके बाद ये पूरा रेंज आप इसे ड्रैग कर दीजिए और ब्रैकेट को बंद करिए, इससे क्या होगा टोटल आएगा। यही फार्मूला आप एक शॉर्टकट की की मदद से भी ला सकते हैं, जो कि मैंने इससे पहले वाले क्लास में बताया था। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, जैसे यहाँ पे आप क्लिक करिए, थोड़ा सा मैं हाईलाइट कलर कर दे रहा हूँ, अब ऑल्ट बटन दबा लीजिए कीबोर्ड का और इक्वल दबाइए तो देखेंगे ऑटोमेटिक फार्मूला लिख के आ जाएगा, और एंटर करेंगे तो देखेंगे टोटल भी आपका आ जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आपको समझ में आ गई होगी। अगर मान लीजिए दो शब्द को केवल आपको ऐड करना है, टू थर्टी वन थर्टी आपको ऐड करना है, तो आप सिंपल सा देखिए दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो टू थर्टी इक्वल लगाइए, प्लस लगाइए, वन थर्टी ऐसे लिखेंगे तब भी आंसर आ जाएगा। और या फिर आपको क्या करना है, इक्वल लगाना है, इस पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, इस सेल का जो रेफरेंस नंबर है यानी एफ कॉलम में है, टू नंबर रो पे है, तो लिख जाएगा। प्लस लगाना तो प्लस करिए, माइनस करना है यानी सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस का साइन लगा दीजिए, और फिर जिसको प्लस करना है उस पर क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा, दोनों सेल रेफरेंस का नाम लिख जाएगा और बीच में केवल आपको साइन लगा देना है। एंटर करेंगे तो तब भी टोटल यहाँ पे आ जाएगा।
इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट, डिवाइड, कुछ भी कर सकते हैं। तो चलिए ये तो हमारा हो गया सिंपल सा फंडा। मैंने आज मुझे बताना था टेबल लिखने का तरीका, जो कि मैंने आपको बता दिया टेबल कैसे लिखते हैं आप। और उसके बाद में मान लीजिए यहाँ पे हमें फाइल मेनू को सीखना है। सबसे पहले आज इस फाइल को मान लीजिए हमें सीखना, सेव करना है। सबसे पहले तो हम फाइल मेनू के बारे में आज बताने वाले हैं। ये हमारा आज का सेकंड वीडियो है। आप रेगुलर मेरा वीडियो देखेंगे तो आप पूरे कोर्स को अच्छे से सीख पाएंगे। देखिए यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले फाइल पे जब आप क्लिक करते हैं तो सबसे पहला ऑप्शन होता है आपका सेव का। तो यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपसे नाम पूछा जाए यहाँ पे नाम डाल दीजिए। लोकेशन पूछता है कि डेस्कटॉप पे करना है, डॉक्यूमेंट में करना है, डाउनलोड वाले फोल्डर में करना है, म्यूजिक में, पिक्चर में, या फिर आप किसी ड्राइव में सेव करना चाह रहे हैं। ये आप पहले से डिसाइड कर लें कि आप ये फाइल फिलहाल कहाँ पे सेव करनी है। तो जैसे कि मान लीजिए हम चाहते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे हमारी जो है ये फाइल सेव होकर आ जाए, तो हम डेस्कटॉप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे नाम इसका दे देंगे, कोई भी नाम दे देंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे दे दे रहे हैं पार्ट पार्ट टू के नाम से मान लीजिए ये फाइल हम सेव कर दे रहे हैं। यहाँ पे सिंपल सा सेव पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे टाइटल बार में आप देखेंगे तो यहाँ पे पार्ट टू लिख के आ गया, यानी ये सेव हो चुका है। अगर इस फाइल को हम कर दे रहे हैं कट यहाँ से, अब देखते हैं इसको ओपन करके। सबसे पहले आपको क्या करना है, सर्च में आना है, एक्सेल लिखेंगे, एक्सेल ओपन हो जाएगा आपका। आप देखिए फाइल में जाएंगे, मान लीजिए वही फाइल खोलना है तो यहाँ पे आएंगे, ओपन पे आएंगे। देखिए यहाँ पे दिखा भी रहा, रिसेंट फाइल वो होती है जो अभी रिसेंटली जो चीज़ किया जाता है वो रिसेंट में शो करता है। तो आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं या फिर ओपन पे जाइए और आपका जो भी फाइल हो जिस लोकेशन में से, मान लीजिए फिलहाल यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट सेलेक्ट है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे क्लिक है, लेकिन हमारा फाइल डॉक्यूमेंट के अंदर नहीं है तो हम फाइंड कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इसके अंदर हम इसको फाइंड करेंगे तो देखेंगे हमारा फाइल जो है यहाँ पे ये पार्ट टू नाम के फाइल पड़ी हुई है। तो ओपन का मतलब होता है इस फाइल को, जो फाइल पहले से सेव है उसको हम ओपन कर सकते हैं। देखिए वही फाइल हमारी ओपन होके आ चुकी है पार्ट टू के नाम से। अगर किसी ने कहा कि इस फाइल का जो नाम है ये चेंज कर दीजिए, तो आप सेव पे क्लिक करेंगे तो सेव नहीं होगा। तो सेव एज का मतलब होता है या तो लोकेशन बदल दीजिए या फिर जो है इसको कहीं और सेव कर दीजिए, या फिर नेम भी चेंज कर सकते हैं। तो सेव एज में आएंगे तो फिर से वही ऑप्शन खुलेगा, जबकि देखिए सेव पे क्लिक करने पर नहीं खुल रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, यानी जो बाद में हम ऐड करेंगे खाली वही सेव हो जाएगा, बाकी कुछ खुलेगा नहीं। इसमें अगर हम चाहें कि इसका नाम बदल दे, लोकेशन बदल दे, तो सेव ऑप्शन से आप नहीं कर सकते दोबारा। फर्स्ट टाइम आप जो करना चाहें कर सकते हैं, चाहे सेव करें चाहे सेव एज करें, बात एक ही है। फिलहाल हम सेव एज करके दिखाते हैं आपको। मान लीजिए इसका नाम पार्ट टू है, इसका नाम हमें बदलना है तो हम यहाँ पे नाम बदल सकते हैं। जैसे मान लीजिए पार्ट टू के जगह पे हमने राज टू कर दिया, थोड़ा सा नाम में चेंजेस कर दिया। और फिर डेस्कटॉप पे ही रखना चाह रहे हैं फाइल तो डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे और सेव कर देंगे, तो देखेंगे यहाँ पे नाम हमारा चेंज होके आ चुका है। चलिए हम फाइल दोनों आपको दिखा देते हैं। इसको मिनिमाइज हमने कर दिया, फिलहाल हम आपको दिखाते हैं। देखिए राज वाली फाइल है और ये पार्ट टू, यानी दोनों दो दो फाइल बन चुकी। तो सेव एज क्या करता है, हमारे फाइल को कॉपी भी कर देता है, यानी कॉपी करके एक फाइल और बना देता है। तो ये दो फाइल आपके सामने यहाँ पे दिख रही है, राज टू और पार्ट टू। क्लियर। तो सेव और सेव एज ओपन दोनों चीज समझ में आ गया है आपको। क्लोज का मतलब होता है जैसे हम यहाँ से क्लोज करते हैं तो पूरा पेज हमारा कट जाता है, लेकिन अगर हम यहाँ से क्लोज करेंगे तो केवल हमारा एक्सेल का जो करेंटली खुला हुआ था, रिसेंटली फाइल खुला था जिस पर हम काम कर रहे थे, केवल वही क्लोज हुआ, पूरा एक्सेल क्लोज नहीं हुआ। पूरा एक्सेल क्लोज करना है तो आपको क्लोज बटन पर क्लिक करना होगा या फिर यहाँ पे जाके एग्जिट करना होगा। ठीक है, तो एग्जिट करके दिखा देते हैं पहले। एग्जिट भी हो गया तो बंद हो गया। यहीं से हम फाइल को ओपन कर ले रहे हैं। अच्छा देखिए यहाँ तक हमारी विंडो खुली हुई है। फिर से यहाँ पे आते हैं रिसेंट में या फिर ओपन में आके देखिए दोनों फाइल यहाँ पे दिखा रहा है रिसेंट में। रिसेंट का मतलब वो फाइल जो अभी रिसेंटली की गई हो, यानी सेव किया गया हो या उस पर काम किया गया हो, वही फाइल दिखाएगा। तो यहाँ पे राज टू वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो ये हमारी फाइल जो आपके सामने यहाँ पे खुल के आ चुकी है, जो कि जिसमें हमने टेबल लिखना आपको सिखाया था। क्लियर। रिसेंट मैंने बता ही दिया। इन्फो में देखिए, इन्फो भी बहुत काम की चीजें हैं, इसको आप जरूर सीख लीजिए। ये अभी फिलहाल देखिए आप ध्यान रखिए, यहाँ पर राज टू नाम के फाइल आपके सामने ओपन है। राज टू वाले में क्या है, ये टेबल बना हुआ है। क्लियर। और इसमें मैं थोड़ा सा कलर भी कर दे रहा हूँ, इसे ये कलर यहाँ से कर दे रहे हैं, इससे पता चले कि ये टेबल वाला ही प्रोग्राम है। और क्योंकि राज टू वाले में हमने फिर से एक बार सेव पे क्लिक कर दिया, क्योंकि जो पार्ट टू नाम से फाइल सेव था उसमें जो है हमने कलर नहीं किया था, राज टू वाले में कलर है, तो आपको दिखाने के लिए, क्योंकि अब मैं अगला ऑप्शन जो जा रहा हूँ बताने उसके लिए यहाँ पे देखिए इन्फो में आएंगे और यहाँ पे प्रोटेक्ट वर्कबुक लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करके इंक्रिप्ट विद पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो क्या करेंगे, आप एक्सेल में सेव के साथ साथ उस फाइल पे पासवर्ड भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इंक्रिप्ट विद पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पासवर्ड आपसे पूछेगा कि पासवर्ड आप क्या रखना चाह रहे हैं, तो हमने कहा वन टू थ्री, मान लीजिए हमने वन टू थ्री कर दिया, ओके। दोबारा रिपीट करने के लिए बोल रहा है तो वही पासवर्ड हम दोबारा रिपीट करेंगे, ओके कर देंगे। और एक बार ध्यान रखिए इसको सेव पे जरूर क्लिक कर देना। अब जैसे मान लीजिए हमको ये फाइल खोलना है तो हम कैसे खोलेंगे, इसको कट कर दे रहे हैं। राज टू वाली ये फाइल हमारी, जब भी कोई भी बंदा इसको ओपन करेगा तो सबसे पहले आपसे पासवर्ड जरूर पूछेगा। यहाँ पे देखिए फिर से हम यहाँ पे आते हैं ओपन पे, जैसे हमने क्लिक किया राज टू, तो देखिए पासवर्ड आपसे पूछ रहा है, तो पासवर्ड में आपको वही पासवर्ड डालना है जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था, वन टू थ्री। पासवर्ड डाल के एंटर करेंगे तो देखेंगे आपकी फाइल जो है ओपन होके आ चुकी है। तो ये इन्फो ऑप्शन बहुत ही ज्यादा कमाल का है जिसमें हम पासवर्ड वगैरह लगा सकते हैं। क्लियर। रिसेंट का मतलब वही फाइल जिसमें रिसेंटली जो काम अभी किया गया है वो यहाँ पे दिखाएगा। न्यू का मतलब मान लीजिए ये फाइल हमारी खुली हुई है, मुझे इस पे काम नहीं करना है। वैसे आप यहाँ से सीट टू सीट थ्री ले सकते हैं, लेकिन मान लीजिए कि हमें ये पेज पे ही काम नहीं करना, राज टू पे काम ही नहीं करना है, कोई और फाइल आप जो है किसी और फाइल पे काम करना चाह रहे हैं तो सिंपल सा यहाँ पर न्यू पे क्लिक करिए। तो पूछ रहा है कैसा फाइल आपको चाहिए, रिसेंटली टेम्पलेट वाला चाहिए, बना बनाया टेम्पलेट चाहिए। तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग ब्लैंक पे क्लिक करते हैं। ब्लैंक पे जैसे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो एक नई वर्कबुक आपके सामने खुल के आ चुकी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। प्रिंट देखिए, अब मैं पहले फिर से वही फाइल पे जाता हूँ क्योंकि वो फाइल में हमारी डाटा है और यहाँ पे हम आपको प्रिंट ऑप्शन भी थोड़ा सा समझाने वाले हैं। तो डेस्कटॉप हमने क्लिक कर दिया और राज टू नाम की हमारी कोई फाइल थी वो हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं, राज टू। देखिए ये फाइल हमारी जो है ओपन हो रही है, लेकिन यहाँ पासवर्ड मांग रहा है तो पासवर्ड हमने डाला था वन टू थ्री। अच्छा, एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, अगर मान लीजिए पासवर्ड आपको हटाना रहेगा तो आप कैसे पासवर्ड को हटाएंगे। मान लीजिए राज टू वाले पासवर्ड लगा था, अभी आपके सामने पासवर्ड मांगा है, तो उसको हटाने के लिए भी आपको वही फाइल मेनू में जाना है, इन्फो में जाना है, प्रोटेक्ट वर्कबुक में जाना है, उसके बाद इंक्रिप्ट विद पासवर्ड। अब देखिए यहाँ पासवर्ड कुछ लिखा होगा, इसको सिंपल सा सेलेक्ट करिए और डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद ओके कर दीजिए और इसको कर दीजिए एक बार सेव। अब फिर से हम इसको कट कर दे रहे हैं, फिर से यहाँ पे फाइल में गए, ओपन पे गए, वही राज टू वाली फाइल ओपन करके देखते हैं क्या वो पासवर्ड मांग रहा है कि रिमूव हुआ कि नहीं हुआ। यहाँ पे देखिए पार्ट राज टू वाली फाइल सेलेक्ट कर लिया, ओपन कर दिया। देखिए अब की बार पासवर्ड नहीं मांगा, यानी पासवर्ड वहां से आप हटा भी सकते हैं इन्फो से, यहाँ से, और पासवर्ड लगा भी सकते हैं। क्लियर। चलिए देखते हैं प्रिंट में क्या होता है। जो भी मैटर हमने बनाया उसको प्रिंट करना है। देखिए यहाँ पे एट नंबर तक प्रिंट शो कर रहा है, जबकि हमारा पेज में क्या है, यहाँ पे फिफ्टीन नंबर तक प्रिंट है। जब तो इसको क्या करेंगे, हम चाह रहे हैं एक पेज में आ जाए, तो पहले तो आप सेलेक्ट कर लें। सिलेक्शन करने के बाद में आपको एक छोटा सा सेटिंग करना है। यहाँ पे पेज लेआउट में आइए, जो ऑटोमेटिक लगा है इसको यहाँ पे पेज वन पे वन पेज पे क्लिक कर दीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे प्रिंट पे जा रहे हैं, देखिए पूरा मैटर आपका वन से फिफ्टी तक यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है। और दूसरी चीज क्या है ना कि हमने इसको जब भी आप कोई भी एक्सेल सीट प्रिंट करें तो उसको मैटर को सिलेक्ट कर लीजिए जितने में आपका मैटर बना हो, वरना क्या होगा एक्सेल बहुत बड़ी सीट में होती है, पूरा सीट प्रिंट करने लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और जब प्रिंट पे आएंगे तो आपको एक चीज और ध्यान रखना है, यहाँ पे देखिए लिखा है प्रिंट एक्टिव सीट, तो यहाँ पे प्रिंट सिलेक्शन जरूर लगा दीजिए। इसका मतलब यह है कि जितना एरिया हमने सेलेक्ट कर रखा है केवल उतना ही प्रिंट हो। और साथ में यहाँ पे जो भी आप प्रिंटर लगाएंगे, जैसे कि हमारा यहाँ पे दिखा रहा है एच पी का लेजर जेट एम एक हज़ार पाँच जो प्रिंटर हमारे पास है, फिलहाल ऑफलाइन है क्योंकि लैपटॉप से डिस्कनेक्ट है। जैसा हम इसमें कनेक्ट करेंगे ये ऑनलाइन लिख के आएगा, प्रिंटर ऑन होना चाहिए और प्रिंटर सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ से पेपर में ज़्यादातर ए फोर यूज़ होते हैं तो ए फोर कर लेंगे। ज़्यादातर लोग खड़ा पेज प्रिंट करते हैं इसलिए पोर्ट्रेट लगा होता है। अगर आप चाहें तो लैंडस्केप में भी प्रिंट कर सकते हैं। एक्सेल में लोग लैंडस्केप में देखिए ये जैसे ये वाला मैटर हमारा है तो ये लैंडस्केप में ज़्यादा अच्छा प्रिंट होगा, लैंडस्केप कर सकते हैं। बेड़ा पेज को बोलते हैं इसको, खड़ा पेज को बोलते हैं। तो आपके ऊपर है जैसा करना चाहे। तो मान लीजिए हमने लैंडस्केप कर लिया और सिंपल सा देखिए प्रिंट करेंगे तो एक कॉपी निकल जाएगा। अगर एक से ज़्यादा निकालना है तो आप यहाँ पे नंबर की संख्या डाल सकते हैं। लेकिन आप ध्यान रखिए जब भी आपको प्रिंट करना हो तो पहले एक पेज जरूर प्रिंट करा करिए। जब एक पेज आपका प्रॉपर आ जाए तब आप जितना भी मर्जी करें उतना प्रिंट करेंगे। जैसे प्रिंट पे क्लिक करेंगे ये प्रिंटर अगर ऑन होगा तो उठा लेगा।
तो यहाँ पे फाइल का प्रिंट वाला ऑप्शन मैंने बता दिया। सेव एंड सेंड का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ से हम इसको वाया ईमेल के माध्यम से किसी को शेयर कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि send as a P D F भी भेज सकते हैं यहाँ से, लेकिन पी डी एफ बनाना भी हम आपको बता दे रहे हैं कैसे बनता है। लेकिन फिलहाल यहाँ पे ये ये वाला ऑप्शन लोग एक्सेल से अब यूज़ नहीं करते हैं, डायरेक्ट लोग ईमेल व्हाट्सअप से या फिर ईमेल से डायरेक्ट गूगल मेल से भेज देते हैं। तो इसका कोई यहाँ से यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है। अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन इंटरनेट एक्सेस होगा तो ये काम करेगा। जैसे मान लीजिए हमने फिलहाल क्लिक कर दिया, यहाँ पे सेंड अटैचमेंट दे रहा है, तो सेंड अटैचमेंट पे जैसे मान लीजिए क्लिक कर देंगे तो देखेंगे यहाँ पे कुछ प्रोसेस होगा, फाइल खुलेगी। लेकिन ये ऑप्शन यहाँ से करना बेहतर नहीं है। मैं आपको एक बेहतर तरीका आपको बताऊंगा जिससे कि आप आसानी से कर पाएंगे, जो कि ईमेल डायरेक्ट आप करिए, ईमेल जीमेल आईडी से या फिर वेब व्हाट्सएप से भेज सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे वो पेज ही ऑटोमेटिक कट गया, तो खैर अभी हम इसको छोड़ दे रहे हैं, और क्योंकि इसमें इंटरनेट एक्सेस नहीं है इस लैपटॉप में भी फिलहाल, तो इसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए मैं बेस्ट ऑप्शन आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले देखिए मैं आपको ये ऑप्शन के बारे में बता देता हूँ। देखो ऑप्शन आप जो फीचर है ये भी बहुत कमाल का फीचर। जब भी हम इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए कस्टमाइज टूल बार है, एक्सेस बार है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आप देखिए जैसे मान लीजिए आपके सामने यहाँ पे home menu, insert page layout, formula, data view, इतना सारा चीज़ शो कर रहा है। अगर इसमें से कोई चीज़ हटाना है मुझे ना, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, सिंपल सा रिबन पे आएंगे और यहाँ पे होम पे देखिए इतना टैब है। यहाँ पे रिव्यू वाला ऑप्शन देखिए ऑलरेडी यहाँ पे रिव्यू वाला ऑप्शन हटा है, तो अनचेक किया, इसको चेक करेंगे, ओके करेंगे तो देखेंगे रिव्यू वाला मेनू आ चुका है। इस तरीके से हम कोई भी मेनू यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। साथ में अगर यहाँ पे हमें कोई ऑप्शन लेके आना है एक्स्ट्रा, तो यहाँ पे हम ऑप्शन में आएंगे। वैसे मैं तो कहूँगा इससे छेड़छाड़ ना करिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। मान लीजिए हम चाहते हैं बॉर्डर वाला ऑप्शन ऊपर ही आ जाए, कट वाला ऑप्शन ऊपर आ जाए, खैर यहाँ पे सामने दिख रहा है, लेकिन इसमें से अगर कोई ऑप्शन आप लेना लाना चाह रहे हैं तो आप ला सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पे आ, जो है पेस्ट वाला ऑप्शन लेके आना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे क्लिक कर दिया और सिंपल से क्या करेंगे, इसको ऐड कर देंगे होम मेनू में। यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग ही ऐड, यहाँ पे ऐड होने में प्रॉब्लम आ रही है, एक सेकंड क्लिक करते हैं, फिर से दिखाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन पे आते हैं और ऑप्शन पे आने के बाद में यहाँ पे रिबन पे आ गए, इसको हम होम मेनू टिक हटा दे रहे हैं फिलहाल। अगर होम मेनू टिक हटा देंगे तो होम मेनू ही गायब हो जाएगा, तो ऐसा नहीं करना है आपको। यहाँ पे ये सारे एडवांस टूल्स हैं, थोड़ा बहुत यूज़ करते हैं लोग, तो इसमें ज़्यादा छेड़छाड़ करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है।
और देखिए जैसे यहाँ पे दे रहा है अंडू रीडू, यहाँ पे देखिए सेव अंडू रीडू, तीन चार ऑप्शन दे रहे हैं। अगर मान लीजिए इसको हम रीडू वाला हटाना चाह रहे हैं तो ऐसा रिमूव कर सकते हैं, हट गया, ओके करके दिखाते हैं पहले। देखिए इस तरीके से काम करते हैं। देखिए यहाँ पे अब एक ही ऑप्शन दिखा रहा है। अगर वही चीज़ मुझे ऐड कराना है फिर से तो ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ पे कस्टमाइज रिबन पे आएंगे और यहाँ पे रीडू वाला ऑप्शन हम ढूंढेंगे ये कहाँ पे रीडू है। देखिए ये रिपीट वाला ऑप्शन है, रीडू, ये सब क्लिक करेंगे और इसको ऐड कर देंगे। यहाँ पे ऐड नहीं हो पा रहा है, मेनू में, मेन मेनू में नहीं हो रहा है। टूल्स में क्लिक करेंगे तो ये सारी सेटिंग्स है, तो ये सब तो छेड़छाड़ ना करिएगा वरना प्रॉब्लम हो जाएगा थोड़ा सा, ठीक। तो फिलहाल हम इसको यहाँ से रीसेट कर दे रहे हैं, वरना क्या है सेटिंग थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है। इसको कस्टमाइज ऑल कर दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमारा ये वापस आ चुका है। तो अगर कोई ज़्यादा गड़बड़ी कर दीजिएगा तो यहाँ पे रीसेट जरूर कर दीजिएगा। तो यहाँ से कहने का मतलब हम टूल्स को मैनेज कर सकते हैं। कुछ टूल्स हाइड वाइड हो जाते हैं तो बहुत लोग नहीं जान पाते, सोचते हैं यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं, तो ऑप्शन की मदद से आप कर सकते हैं। अब एग्जिट पे क्लिक करेंगे तो पूरा एक्सेल ही आपका एग्जिट हो जाएगा। इसे एग्जिट कर दिया तो ये बंद हो चुका है। फिर से ओपन कर लेते हैं यहीं से अपनी फाइल को, और ये फाइल हमारी ओपन होकर आ चुकी है। अगर पूर्ण रूप से ना खुले तो फिर से जाएंगे ओपन करेंगे तो यहाँ से ये जो है ओपन हो जाएगा। साथ साथ इन सब चीज़ का शॉर्टकट भी होता है, सब का शॉर्टकट के मदद से भी आप यूज़ करेंगे। शॉर्टकट हम आपको नेक्स्ट क्लास में एक साथ में पूरा शॉर्टकट बताएंगे।